अस्सलाम वालेकुम। आज मैं Rajbhog Ice Cream बना रही हूँ। ये इंडिया की एक बहुत मशहूर आइसक्रीम है। अब इसके Ingredients मैं दिखाती हूँ। बहुत मज़े की बनी थी। इसके लिए सबसे पहले custard बना लेंगे। ये दूध ले लिया मैंने, Powder milk है, चीनी है और Corn flour। ये इसका पहले बेस बना लेंगे इसके साथ। उसके बाद फिर मैं इसके और Ingredients दिखाऊंगी। दूध है, Powder milk है, चीनी है और Corn flour। अब इन सबको मिक्स करके इसको मैं पका लूँगी और फिर जब ठंडा कर लेंगे फिर इसकी आइसक्रीम बनाएंगे। इसमें ये दूध है और ये सारी चीज़ें मैंने एक साथ इसमें डाल दी। फुल क्रीम मिल्क है मेरे पास और दूध में बिल्कुल भी मलाई नहीं होनी चाहिए। बस अब इसको मिक्स करके और मैं चूल्हा जला दूंगी और इसको बस मिक्स करते जाएंगे जब तक कि ये थिक हो जाए अच्छी तरह से। इसको मीडियम हाई आंच पे पकाएंगे। ये देखें अब ये थिक होना शुरू हो गया। ये देखें बबल्स आ रहे हैं इसमें। और tablespoon जो इसमें मैंने यूज़ किया था वो जो मेजरिंग टीस्पून में से tablespoon नहीं था, जो चावल खाने वाला जो चम्मच होता है वो tablespoon लिया था मैंने भर के। ये देखिए इसमें बबल्स आ रहे हैं, ये थिक हो गया है और अब ये ठंडा होने के बाद ये custard थोड़ा और ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो बस अब इसको मैं मिक्स करती रहूँगी जब तक कि अच्छी तरह इसकी भाप निकल जाए, क्योंकि इसके ऊपर बिल्कुल भी स्किन नहीं आनी चाहिए। इसको बस ठंडा कर लिया था मैंने, दस मिनट इसको बस मिक्स करते रहेंगे ताकि इसकी हीट निकल जाए। और अब इसको मैं फ्रिज में रख दूँगी। इसके ऊपर प्लास्टिक रैप लगा दें और प्लास्टिक रैप बिल्कुल डायरेक्ट custard के ऊपर लगाएं ताकि इसके ऊपर बिल्कुल भी स्किन ना बने, मलाई की कोई भी तह ना हो। अब मैं इसके और Ingredients दिखा देती हूँ। ये जो custard था ठंडा हो चुका है अच्छी तरह से और Whipping cream है इसमें, custard है, केवड़ा है, इलायची powder है, छोटी इलायची का powder, खोया है, condensed milk और ये Nuts हैं। अब मैं सबसे पहले Whipping cream को विप कर लूँगी। और ये मेरे पास ये वाला सिलिकॉन पैन है। अगर ये ना हो तो जो नीचे लोफ पैन रखा है उस पर प्लास्टिक रैप लगा दें तो फिर इसको अनमोल्ड करना इजी हो जाएगा। तो मेरे पास ये वाला पता था पैन तो मैंने उसको यूज़ कर लिया है। अब ये Whipping cream है, इसको अच्छी तरह से हाई स्पीड पे इसको विप कर लेंगे जब तक कि इसकी स्टिफ पीक्स हो जाए।
इसको डायरेक्ट हाई स्पीड पे ही बीट करें ताकि ये जल्दी हो जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता कर, उस पर करेंगे तो फिर इसका ये बटर भी बन सकता है। और क्रीम भी ठंडी होनी चाहिए, इस तरह की देखें इसकी थिकनेस होनी चाहिए। अब इससे ज़्यादा नहीं करेंगे। और अब इसमें मैं ये custard डाल दूँगी जो हमने बनाया था और ये बहुत अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। आइसक्रीम जब बनानी हो तो इस, ये जो custard बेस है इसको एक दिन पहले बना के रख लें तो बहुत आसानी रहती है। बस फिर सारी चीज़ें बीट करनी होती हैं। अब ये मैं इसमें Condensed milk डाल दूँगी फोर tablespoon और इसके एग्जैक्ट मेजरमेंट मैं बाद में लिख दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और खोया जो इसमें मैंने डाला था ये मैंने ख़ुद बनाया था, Powder milk और Whipping cream के साथ। ये मैंने छोटी इलायची का पाउडर डाल दिया। खोए की रेसिपी मैं पहले अलग से शेयर कर चुकी हूँ तो वहाँ से देख लें, वो बहुत मज़े का अच्छा खोया बन जाता है। तो ये इसमें डाल दिया मैंने इसको और एक दफ़ा हल्का सा इसको और फिर बीट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा बीट नहीं करना है, थोड़ा सा इसमें आ, खोया आ, होना चाहिए, इसका टेक्सचर अच्छा लगता है खाने में। अब इसमें Nuts डाल दें, ये मैंने चॉप कर लिए थे। मेरे पास सिर्फ बादाम और मैं पिस्ते हैं, इनको मैंने बस चॉप कर लिया है। चाहें तो रोस्ट कर लें, मैंने रोस्ट नहीं किया था तो। और अपनी मर्ज़ी के कोई भी Nuts इसमें डाल सकते हैं, काजू भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें सिर्फ बादाम और पिस्ते डाले थे। अब इसमें मैंने Kewra water डाल दिया है और ये ज़ाफ़रान डाला मैंने दूध में भिगो के रख दिया था, शुरू में दिखाना भूल गई थी मैं। इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आया था आइसक्रीम में। तो इन सारी चीज़ों का, छोटी इलायची का, Kewra water और ज़ाफ़रान का बहुत अच्छा रिच फ्लेवर आया था। अब ये तैयार हो चुका है मिक्सचर। अब इसमें मैं नीचे बेस में इसको, क्योंकि हम इसको अपसाइड डाउन करेंगे तो बेस में मैंने ये Nuts डाल दिए, बादाम पिस्ते और खोया। अब ये सारा मिक्सचर इसमें मैंने डाल दिए। थोड़ा सा मैं ऊपर से भी छिड़क दूँगी इसको। और अब इसको प्लास्टिक रैप लगा के अच्छी तरह से इसको टैप कर दें और मैं इसको फ्रीज़र में रख दूँगी। और ये जो थोड़ा सा मिक्सचर बच गया था, ये इसको मैंने छोटे वाले ग्लास में डाल दिया था, इसको प्लास्टिक रैप करके, और बाद में फिर मैंने इसमें स्टिक्स लगा दी थी। और ये प्लास्टिक रैप जो है ये बिल्कुल उसके स्किन के ऊपर लगाएं ताकि अच्छी तरह से ये सेट हो जाए। अब ये रा, पूरी रात के लिए मैंने रख दिया था, कम अज़ कम आठ घंटे इसको रखें। अब इसको अनमोल्ड करते हैं। फ्रीज़र से मैंने बीस मिनट निकाल के इसको बाहर रख दिया था ताकि आसानी से ये अनमोल्ड हो जाए। और इस तरह का पैन ना हो सिलिकॉन वाला तो लोफ पैन में नीचे प्लास्टिक रैप लगा दें तो आसानी से फिर अनमोल्ड हो जाएगा। ये देखिए बहुत अच्छा इसका लुक आया है। अब ये साइड्स पे मैं इसके Nuts लगा दूंगी और थोड़ी सी गुलाब की पत्तियां मेरे पास।
वो लगा दूँगी और थोड़े से ऊपर भी छिड़क दें और इसमें Chandi ka warq लगाएंगे। ये मैंने गुलाब की पत्तियाँ भी डाल दी, बहुत अच्छी फ्रेश वाली अगर हो तो डालें। ये मेरे पास बस एक ही Chandi ka warq था तो मैंने वो इस पर लगा दिया। तो बहुत अच्छा इसका ये लुक आया था, बहुत रॉयल ये आइसक्रीम लग रही थी। और साइड पे चाहें तो खोया भी लगा सकते हैं, मैंने नहीं लगाया था ताकि थोड़ा सा इसका टेक्सचर आइसक्रीम का नज़र आए। और ये Chandi ka warq बहुत अच्छा अगर जब होता है तो ये फिर हाथ से नहीं लगा सकते, हाथ पे चिपकता है, तो किसी भी चम्मच से या छुरी की मदद से इसको लगाएं। तो अब ये तैयार है। अब मैं इसको स्लाइस करके दिखाती हूँ। ये देखने में ही बहुत खूबसूरत लग रही थी ये आइसक्रीम और फ्लेवर तो इसका अच्छा था ही। ये हर साइड पे मैंने लगा दिए थे बादाम, पिस्ते, गुलाब की पत्तियाँ और Chandi ka warq। बस अब इसको अनमोल्ड, अब इसको अब मैं स्लाइस करके दिखाती हूँ। और अगर ये उसी दिन सारी ना खानी हो तो उसको स्लाइस करके और फिर किसी भी कंटेनर में प्लास्टिक रैप लगा के एक के ऊपर एक, तो इसको फिर फ्रीज़ कर लें, फिर एक स्लाइस निकालें और उसको खा लें, सर्व कर दें। ये किसी दावत में भी बना सकते हैं, बहुत अच्छी मज़े की बनी थी। बस एक दिन पहले इसका custard बना के रख लें, custard बेस, तो ये बहुत अच्छी आसान से बन जाती है। और खोया जो मैंने बनाया था, Powder milk में Whipping cream डाल के उसको माइक्रोवेव में रख दें, तीस तीस सेकंड चलाएं उसको, तो वो चार पाँच मिनट में थोड़ी थोड़ी देर से उसको मिक्स करते जाएं तो बहुत अच्छा उसका खोया बन जाता है। ये बहुत अच्छा देखें, इसके स्लाइस भी बहुत अच्छे कटे। अब मैं इसको स्पून से भी काट के दिखाती हूँ कि इसकी बहुत अच्छी सॉफ्टनेस थी और बहुत अच्छा इसका फ्लेवर था। ज़ाफ़रान का भी बहुत अच्छा इसका फ्लेवर आया था। ज़ाफ़रान को दस पंद्रह मिनट के लिए दूध में भिगो के रख दें, गर्म दूध में, तो फिर उसका बहुत अच्छा कलर आ जाता है। फ़ौरन अगर डालें तो उतना अच्छा कलर उसका नहीं निकलता।
ये देखिए, अब मैं इसको ये काट के दिखाती हूँ। बहुत मज़े की बनी थी आइसक्रीम। और आजकल गर्मियाँ हैं तो इस तरह के डिज़र्ट्स बहुत अच्छे लगते हैं और खोए का भी बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर आ रहा था। सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन इसमें बहुत मज़े का था। छोटी इलायची का, ज़ाफ़रान का, केवड़ा का और गुलाब की पत्तियों का। तो इसको बनाइएगा ज़रूर, इंशाअल्लाह पसंद आएगी। और इसका फ़ीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें कमेंट बॉक्स में और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ मेरे चैनल को शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी करें। और इसकी डिटेल रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी।